Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Today's video I will talking about kitchen English. आज हम KITCHEN में प्रयोग होने वाले english सेंटेंस सीखेंगे जो एक हाउसवाइफ KITCHEN में खाना बनाने वक्त यूज़ करती है या फिर KITCHEN में वर्क काम जब करते रहती है तब वो किस सेंटेंस का यूज़ करती है, आज हम उसका english सेंटेंस सीखेंगे। तो इसके लिए आप मेरे साथ बने रहिए और वीडियो एंड तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कमेंट शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आटा छान लो। Sift the flour. Sift the flour. जब किसी पाउडर को छानने की बात कही जाए तो हम वहाँ पर सिफ्ट का यूज करते हैं। पाउडर छानना मतलब sift, S I F T, sift. तो आटा छान लो, sift the flour, sift the flour. चाय छान देना, strain the tea, strain the tea. जब किसी लिक्विड को छानने की बात कही जाए तो वहाँ पर स्ट्रेन का यूज किया जाता है। लिक्विड छानना means strain, S T R A I N, strain. So चाय छान देना, strain the tea, strain the tea. Next sentence, pasta छान लो, strain the pasta, strain the pasta, strain the pasta. आटा गूंध दो, knead the flour, knead the flour. गूंधना मीन्स नीड, गूंदने के लिए हम नीड का यूज करते हैं। आटा गूंध दो, knead the flour, knead the flour. छोटी छोटी लोइयां बना लो, roll the dough into small balls. जब आटा गूंद कर तैयार हो जाता है तो उसे बोलते हैं डो, और जब हम रोटी बेलने के लिए लोइयां बनाते हैं तो उसे बोलेंगे छोटी छोटी लोइयां बना लो, roll the dough into small balls, roll the dough into small balls, roll the dough into small balls. मैं रोटियां बेल रही हूँ, I am rolling the chapatis. जब हम बोलेंगे मैं रोटियां बेल रही हूँ, I am rolling the chapatis, I am rolling the chapatis, और you can say I am rolling out the chapatis, I am rolling out the chapatis, I am rolling out the chapatis.
मैं रोटियां सेक रही हूँ। I am baking the chapatis. जब हम रोटी बेल लेंगे देन हम जब सेकेंगे तब बोलेंगे मैं रोटियां सेक रही हूँ। I am baking the chapatis. I am baking the chapatis. I am baking the chapatis. दूध उबाल दो। Boil the milk. Boil the milk. Boil the milk. और you can say boil up the milk. Boil up the milk. Boil up the milk. दूध गर्म कर दो। Warm up the milk. Warm up the milk. Warm up the milk. दूध बह जाएगा। The milk may boil over. The milk may boil over. उफन कर बह जाने के लिए बॉयल ओवर यूज करते हैं। दूध बह जाएगा। The milk may boil over. The milk may boil over. दूध बह रहा है। The milk is boiling over. The milk is boiling over. The milk is boiling over. ठंडा हो जाने दो। Let it cool down. Let it cool down. जब हम किसी गर्म चीज़ को ठंडा करने की बात कहते हैं हम बोलेंगे ठंडा हो जाने दो। Let it cool down. Let it cool down. Let it cool down. Next sentence, पानी उबलकर खत्म हो गया मतलब गैस बन गया। The water has boiled away. जब हम पानी चढ़ाकर भूल जाते हैं, पानी जो है सूख जाता है, तब हम बोलेंगे पानी उबलकर खत्म हो गया या फिर गैस बन गया। The water has boiled away. The water has boiled away. The water has boiled away. I hope this sentences are useful for you. Video पसंद आया तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो Kitchen english पार्ट टू में। तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching.